राम राम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे और बहुत खुश होंगे। तो आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Jat family vlogs में। तो आज का जो वीडियो है वो बहुत ज़्यादा रिक्वेस्टेड वीडियो है, बहुत टाइम से मुझे रिक्वेस्ट आ रही थी और बहुत इंटरेस्टिंग भी होने वाला है वीडियो। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को मैं ये बता देती हूँ कि जो आज मैं वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ nakumatt के ऊपर, और जो बातें मैं आपको आज nakumatt के रिगार्डिंग बताने वाली हूँ, मैं दावा करती हूँ कि YouTube पे आज तक किसी ने ये सब बातें आप लोगों के साथ शेयर नहीं की होंगी। nakumatt के बारे में इतना डिटेलिंग में किसी ने आपको आज तक नहीं बताया होगा। तो उम्मीद करती हूँ कि वीडियो में आप लोग एंड तक बने रहेंगे, वीडियो को स्किप नहीं करेंगे, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। मेरे को कल भी एक रिक्वेस्ट आई थी कि मैम आप प्लीज़ nakumatt पे वीडियो बनाएं कि nakumatt कैसे बनता है। तो वही वीडियो मैं आज लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए, क्योंकि काफ़ी टाइम से आप लोगों की रिक्वेस्ट आ रही थी। बट मैंने जैसे पहले भी कहा है कि मैं ऐसे ही हवा में तीर नहीं चलाती हूँ, ऐसे ही आप लोगों के साथ कुछ भी शेयर नहीं कर दूंगी जब तक मैं खुद कॉन्फिडेंट नहीं हूँ कि जो इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे रही हूँ वो सही है या गलत है। तो मैं बहुत ज़्यादा रिसर्च के बाद आप लोगों के लिए ये वीडियो लेके आई हूँ और मैं प्रॉपर तरीके से आप लोगों को बताऊंगी nakumatt किस तरीके से बनाया जाता है, कहाँ से आता है और किस तरीके का होता है, ओरिजिनल कलर nakumatt का क्या है और मार्केट में nakumatt किस कलर का मिलता है। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को प्लीज ऑल नोटिफिकेशन वाली बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक कर देना, ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करना, और अगर आपको जरा सी भी वीडियो इंफॉर्मेटिव लगती है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अगर और कोई इंफॉर्मेशन आपको चाहिए या और कोई आपको डाउट रह जाता है तो आप लोग वो भी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं ज़रूर आपकी बातों को रिप्लाई करने की कोशिश करूंगी। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम ये देखते हैं कि हमें मिट्टी खाने की तलब क्यों लगती है। बहुत सिंपल सा रीज़न है। बहुत लोग बोलते हैं कैल्शियम की कमी है, इस कारण से बच्चा मिट्टी खा रहा है, इस कारण से बड़ा मिट्टी खा रहा है, तो आप डॉक्टर को दिखाएं। ये कहीं ना कहीं सच है कि कैल्शियम की कमी के कारण मिट्टी खाते हैं, लेकिन जब हमारी बॉडी में जिंक की कमी होती है, आयरन की कमी होती है, मिनरल्स की कमी होती है, प्लस कैल्शियम की कमी होती है, तब हमें मिट्टी खाने की तलब लगती है। अब nakumatt kya hai? Nakumatt एक तरीके का खाद है। जब आप ऑनलाइन nakumatt खरीदते हैं तो उसके पैकेट पे बहुत क्लियरली लिखा होता है कि आप इसको मिलने के बाद तीन चार दिन धूप में सुखाएं, उसके बाद आप इसके क्रंच को टेस्ट करें।
तो आप ये देखिए कि अगर उस मिट्टी को क्रंच लेने के लिए हमें सुखाना पड़ रहा है तो वो क्या है, वो मैं आगे आप लोगों को बताऊंगी, तो वीडियो में बने रहें। जो nakumatt होता है वो किरकिरा नहीं होता है। जो लोग खाते हैं उनको डेफिनेटली पता होगा कि nakumatt किरकिरा नहीं होता, उसमें मिट्टी की तरह किरकिराहट नहीं होता है। nakumatt दांतों में चिपकता नहीं है, मुल्तानी मिट्टी की तरह nakumatt चिकना नहीं होता है। nakumatt कहाँ से मिलता है, पहले मैं आप लोगों को बताती हूँ कि nakumatt का एक दूसरा नाम भी है जिसको छुई मिट्टी कहा जाता है। और ये छुई मिट्टी कहाँ से आती है वो मैं आप लोगों को बताती हूँ। रायसेन जिले में एक छोटा सा गांव है इतवा, वहां पर पुरानी मिट्टी की पुरानी खदानें हैं जहां से छुई को निकाला जाता है। ये काम साल में सिर्फ 30 दिन किया जाता है जब बारिश होती है। बाकी दिनों में जो मिट्टी होती है वो बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाती है। अगर उस मिट्टी को खोदते हैं तो वहां से सिर्फ और सिर्फ सफ़ेद पत्थर निकलता है। बारिश के दौरान मिट्टी गीली होने के कारण ये पत्थर गल जाता है। जितना पत्थर गल गया है उसको हाथों से साफ किया जाता है और इस प्रक्रिया को करने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है, बहुत ज़्यादा लेबर लगता है, तो इसको हाथों से साफ किया जाता है और बाकी पत्थर को वहीं पे गलने के लिए छोड़ दिया जाता है पानी के अंदर, कि अगर और पत्थर गलेगा तो हम उसको फिर से साफ कर लेंगे। तो 30 दिन तक ये पूरा कंटिन्यू चलता है। उसके बाद जब वो छुई इकट्ठी हो जाती है तो उसके गोले बनाए जाते हैं। मैं आप लोगों को स्क्रीनशॉट दिखा रही हूँ, आप लोग फोटो में देख सकते हैं कि किस तरीके से लेडीज छुई को अलग कर रही हैं और गोले बना रखे हैं। तो जो एक्चुअल nakumatt होता है वो व्हाइट कलर का होता है, इसके बड़े-बड़े गोले बना के सुखाए जाते हैं। अब ये काम क्या आता है, क्यों करती हैं गांव की लेडीज ऐसा? उस एरिए में आज भी मिट्टी के कच्चे घर हैं, तो जब तीज त्योहार होता है तो तीज त्योहारों पे घरों को लीपने के काम ये nakumatt आता है। वहां पर अब साल में सिर्फ 30 दिन मिलता है तो पूरा साल क्या करेंगे, पूरा साल कहाँ से लाएंगे? लोग बाग इसको स्टोर कर करके अपने घरों में रख लेते हैं और जब भी तीज त्योहार आता है तो इसको पानी में भिगो दिया जाता है और घरों को लीप लिया जाता है, जिससे बहुत एक सौंधी सौंधी सी खुशबू भी आती है और घर भी अच्छा लगता है। अब जो आपको मार्केट में nakumatt मिलता है, आप बोलेंगे वो तो काले कलर का होता है, आप बोल रही हो सफेद कलर का होता है। ये एक काइंड ऑफ स्टोन है, सफेद मिट्टी है जो ना, जिसको nakumatt कहा जाता है। इसको ब्लैक किस तरीके से किया जाता है, इसको रोस्ट करके आपको nakumatt प्रोवाइड किया कराया जाता है। अब आप देखेंगे जब आप ऑनलाइन परचेज करते हो तो बहुत सारी वैरायटी होती है, dry fruit nakumatt, half roasted nakumatt, roasted nakumatt, इस तरीके की बहुत सारी वैरायटीज होती हैं। बेसिकली दो तरीके की nakumatt आप लोगों को ऑनलाइन दिखाई जाती है, एक सिंगापुरी nakumatt, दूसरी इंडियन nakumatt. जो सिंगापुरी nakumatt होता है वो रेड कलर का होता है, जो ब्लैक कलर का होता है वो इंडियन nakumatt होता है, ठीक है। तो ये तो हो गया जो वाइट कलर, वाइट nakumatt होता है उसको रोस्ट करके उसको ब्लैक या ब्राउन कलर दे दिया जाता है। अभी बहुत सारे एरियाज में nakumatt किस तरीके से बनाया जाता है, ये तो रायसेन की हो गई कि रायसेन में इस तरीके से nakumatt निकाला जाता है। अभी बहुत सारे एरियाज में nakumatt किस तरीके से बनाया जाता है, जो ऐसे एरियाज हैं जहां पे तालाब है या झोड़ है, झोड़ होता है जहां पे गाय भैंस नहाती हैं, बहुत बड़ा सारा तालाब होता है गांव के एक सिरे से, मतलब पूरे गांव को वो कवर करता है, चारों तरफ से गांव का एरिया लगता है, सबकी उसमें गाय भैंस नहाती हैं, इंसान भी नहाते हैं। अभी अगर गाय भैंस नहा रही हैं तो उसमें गोबर भी करेंगी, सूसू भी करेंगी, सब कुछ करेंगी। तो जब उसमें नीचे कीचड़ जमा हो जाता है, अगर आप उस झोड़ में या तालाब में अगर स्टार्टिंग में है तो ठीक है, जैसे जैसे आप उसमें डीप जाते जाएंगे आप उसके अंदर धंसते चले जाएंगे, काइंड ऑफ दलदल हो जाता है, क्योंकि उसके अंदर जो गोबर और भैंसों का सूसू और जो भैंसों का जो भी मैल वैल होता है सब उसके अंदर जाता है, तो वो इकट्ठा होते होते पानी में रहते रहते काइंड ऑफ दलदल हो जाता है। तो उसको साल में एक से दो बार साफ किया जाता है। जब उसकी जो ऊपर की लेयर निकाली जाती है उस लेयर को सुखा दिया जाता है, उसको सुखा के और घरों में रख लिया जाता है। जहाँ पे आज भी कच्चे घर हैं उनको घरों को दीवारों को लीपने के काम वो मिट्टी आती है। एंड वही चीज मार्केट में सप्लाई होती है एज अ nakumatt, जिसको आप लोग बहुत अच्छे से खाते हैं। अब nakumatt ना तो किरकिरी होती है ना दांतों में चिपकती है। क्यों नहीं चिपकती है, क्यों नहीं किरकिरी होती है? आप एक बात बताइए, जब उसमें भैंस का गोबर मिला हुआ है, गाय का गोबर मिला हुआ है, भैंस का सुसु मिला हुआ है, गाय का सुसु मिला हुआ है, और भी जो गांव में जानवर हैं, कुत्ते हैं, सुअर हैं, जो भी और भी जानवर हैं वो भी उसमें जाते हैं, अभी उनकी मनाही तो है नहीं, तो उन सब चीजों का जब मलमूत्र उसमें मिला हुआ है तो वो किरकिरा कहाँ से होगा? वो किरकिरा कहाँ से होगा? आप मुझे ये बताइए, कहाँ से किरकिरा होगा? उसमें मिट्टी थोड़ी है जो वो किरकिरा होगा। मिट्टी तो थोड़ी बहुत होती है, जो नीचे से काली मिट्टी होती है वो थोड़ी बहुत होती है, बाकी तो मलमूत्र है उसका, गाय भैंसों का और बाकी जानवरों का। और जब आदमी उसमें नहा रहे हैं तो ऑब्वियसली आदमियों का भी कुछ ना कुछ मलमूत्र जाता होगा उसमें। अब किसी कोई अगर नहा रहा है, उसको नहाते नहाते अगर टॉयलेट आया तो बाहर टॉयलेट करने थोड़ी आएगा वो। तो सोचिए आप लोग कितनी हेल्दी चीज आप अपनी बॉडी को दे रहे हैं और ऑनलाइन खरीद खरीद के दे रहे हैं, पैसा बर्बाद कर करके आप लोग अपनी बॉडी को दे रहे हैं ये सब चीजें।
nakumatt चिपकता नहीं है। चिपकेगा कहाँ से भाई? मलमूत्र चिकना नहीं होता है, मलमूत्र किरकिरा नहीं होता है, चिपकेगा कहाँ से, चिकनाई कहाँ से आएगी? तो सोचिए आप लोग। और ये मैं दावा कर रही हूँ कि जो बातें nakumatt के रिगार्डिंग मैंने आप लोगों को बताई है यूट्यूब पे, आज तक किसी ने आपको इतनी डिटेलिंग में nakumatt का नहीं बताया होगा। तो उम्मीद करती हूँ कि अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऑल नोटिफिकेशन वाली बेल आइकन के साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा ताकि आप लोगों को ऐसी अच्छी अच्छी इंफॉर्मेटिव वीडियोस मिलती रहे। और अगर आप लोग अभी भी nakumatt खा रहे हैं तो रिक्वेस्ट करती हूँ कि प्लीज़ nakumatt को ना खाएं। ये चौक, स्लेट पेंसिल, मुल्तानी मिट्टी से ज़्यादा हार्मफुल है आप लोगों के लिए, क्योंकि काइंड ऑफ स्टोन है, काइंड ऑफ दलदल है, मलमूत्र है गाय भैंसों का, इंसानों का, जानवरों का। यार आप क्या खा रहे हो, आप ये देखो ना क्या खा रहे हो, आपकी बॉडी के अंदर क्या जा रहा है, आप क्या मतलब अपने बच्चों को क्या सिखाएंगे कि अगर आप खुद ये सब गंदगी खा रहे हैं तो। कुछ हेल्दी चीज़ें खाइए, फ्रूट खाइए, ड्राई फ्रूट्स खाइए, अच्छी अच्छी चीज़ें खाइए जो आपके शरीर को लगेगा। तो चलिए फिर वीडियो बहुत लंबा हो गया है, आज की वीडियो में इतना ही। मिलती हूँ आप लोगों से एक नई वीडियो में नए कंटेंट के साथ। और अगर आप लोगों की अभी भी कोई क्वेरी बाकी है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप लोग मुझसे बेहिचक पूछ सकते हैं। मैं आप लोगों के क्वेश्चंस का आंसर ज़रूर देने की कोशिश करूंगी। तो चलिए फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो में, तब तक सभी को प्यार भरी राम राम।